देश भर में भारत सरकार द्वारा सेना बहाली के लिए लाए गए अग्निपथ योजना का विरोध काफी हिंसक तरीके से हुआ। सर बिहार की बात करें तो यहाँ करोड़ों की संपत्ति और रेलगाड़ियों को जलाकर खाक कर दिया गया था। उपद्रवी छात्र आंदोलन की आड़ में पब्लिक प्रॉपर्टी का नुकसान तो कर ही रहे हैं, साथ ही साथ आम जनता के लिए भी परेशानी की वजह बन गए। इस उपद्रव की वजह से बिहार के 20 जिलों में इंटरनेट सेवा भी बाधित कर दी गई थी और करीब 700 ट्रेन बिहार में रद्द कर दी गई। जो कुछ ट्रेनों का आवागमन जारी है वो बस इस डर से केवल रात में चलाई जा रही है कि ताकि कोई उपद्रव ना कर सके। ऐसे में गुजरात से अग्निपथ योजना को लेकर एक समर्थन की चिट्ठी चर्चा का विषय बनी हुई है, जहां देश के रक्षा मंत्री को एक युवक ने अपने खून से चिट्ठी लिख अग्निपथ योजना का समर्थन किया है। हालांकि जो युवक ने किया है उसके तरीके का हम समर्थन यहाँ नहीं कर रहे हैं, लेकिन किसी भी तरह के तोड़-फोड़ और उपद्रव से ये तरीका कई ज्यादा बेहतर है। तो क्या है पूरा मामला बताएंगे उसके पहले नमस्कार, आप Janta Junction देख रहे हैं और मैं आपके साथ वंदना, कैमरा पर्सन विशाल के साथ। केंद्र सरकार द्वारा लागू की गई अग्निपथ योजना केंद्र सरकार के लिए गले की हड्डी बन गई है। देश में तमाम राज्यों में अलग-अलग तरीके से विरोध प्रदर्शन की खबरें सामने आ रही हैं। युवा सड़क पर हैं और बात अगर बिहार की करें तो यहाँ उपद्रव देश के अन्य राज्यों से ज्यादा मचा हुआ है। छात्रों की मांग है कि इस योजना को सरकार जल्द से जल्द वापस ले और आम तरीके से ही सेना में बहाली शुरू करे। हालांकि रक्षा मंत्रालय ने यह साफ कर दिया है कि ये योजना वापस नहीं होगी और भर्ती प्रक्रिया सेना में इसी योजना के तहत की जाएगी। हालांकि कई सारे बदलाव इस योजना में भी किए गए हैं, लेकिन छात्रों की मांग इसे पूरी तरह से वापस लेने की है। अब इसी बीच गुजरात के भावनगर से ऐसी घटना सामने आई है जो सबका ध्यान अपनी तरफ खींच रही है। गुजरात के भावनगर जिले में तिमाना गांव में रहने वाले फिलहाल वो कच्छ के दयापार में रहते हैं, जिनकी उम्र 23 साल है और नाम दीपक जांगर अहीर है। उन्होंने अग्निपथ योजना का साथ देते हुए देश के रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह को एक पत्र लिखा है। आमतौर पर पत्र तो लिखे जाते हैं और ये पत्र बिल्कुल भी आम नहीं है और वजह यह है कि ये पत्र उन्होंने अपने खून से लिखा है। राजनाथ सिंह को लिखे गए इस पत्र में उन्होंने देश भर में उपद्रव मचा रहे छात्रों से शांति की अपील की है और साथ ही अपनी देशभक्ति दिखाते हुए उन्होंने जीरो पे यानी कि बिना वेतन पर सेना में अपनी भागीदारी देने की इच्छा जाहिर की है। दरअसल देश भर में हो रहे हिंसक विरोध से दीपक काफी दुखित है और वो बताते हैं कि उनका पूरा परिवार देश सेवा में कई सालों से समर्पित है।
नौसेना से लेकर थल सेना तक हर जगह उनके परिवार का कोई न कोई सदस्य अपना योगदान दे रहा है और ऐसे में वो भी अग्निपथ योजना के तहत सेना में भर्ती होना चाहते हैं। इतना ही नहीं बल्कि वो देश सेवा के लिए कोई भी सैलरी नहीं लेना चाहते, यानी कि वो जीरो पे पर सेना में भर्ती होना चाहते हैं और देश की सेवा करना चाहते हैं। और इसी बात का वो इस खून से लिखे पत्र में जिक्र कर रहे हैं। ऐसे में आपको बता दें कि केंद्र सरकार सेना में भर्ती के लिए नई स्कीम लाई है और इसे अग्निपथ योजना का नाम दिया गया है, जिसके तहत इसमें युवाओं को चार साल के लिए सेना में भर्ती किया जाएगा, जिसमें शुरुआती छह महीने ट्रेनिंग के लिए होंगे और फिर हर बैच के 25 फीसदी अग्निवीरों को भारतीय सेना में अस्थायी रूप से यानी कि करीब 15 साल तक रख लिया जाएगा। तो वहीं बाकी 75 प्रतिशत अग्निवीर रिटायर हो जाएंगे। रिटायर होने पर उनको करीब 12 लाख रुपए की जमा राशि भी मिलेगी, जिसके जरिए वे कई अन्य काम कर सकते हैं। साथ ही कई मल्टीनेशनल कंपनीज ने भी रिटायर अग्निवीरों का स्वागत अपने कंपनी में किया है। साथ ही सरकार ने भी अग्निपथ योजना में अभी तक कई संशोधन कर डाले हैं। ऐसे में एक तरफ जहां इस योजना का विरोध प्रदर्शन थमने का नाम नहीं ले रहा, तो वहीं दूसरी ओर गुजरात से आई इस योजना के समर्थन में ये खबर भी सबको अपनी ओर आकर्षित कर रही है कि कैसे कोई खून से पत्र लिख सकता है। हालांकि अब आप ऐसे समर्थन को लेकर क्या कुछ कहना चाहते हैं, कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और अन्य अपडेट के लिए देखते रहे Janta Junction. धन्यवाद।